Sahaj Marg के सभी अभ्यासियों को प्रणाम। आज हम सहज मार्ग में जो आकाश और काल की परिभाषा दी गई है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो आकाश और काल को समझने के लिए हमें चार चीज़ों को समझना पड़ेगा कि आकाश क्या है, काल क्या है, ईश्वर क्या है और ब्रह्मांड क्या है। तो हम जब इन चार चीज़ों को समझ जाएंगे तब हमें इस पूरी सृष्टि के बारे में पूर्ण ज्ञान हो जाएगा। तो बाबूजी ने बताया है कि जो आकाश है, आकाश क्या है? आकाश अनंत है और शाश्वत है। आप आकाश की ओर ऊपर देखिए तो आपको उसका अंत नजर नहीं आएगा। तो इसका यह अर्थ हुआ कि आकाश अनंत है और आकाश शाश्वत भी है। तो शाश्वत का क्या अर्थ है? शाश्वत का अर्थ है कि वह वस्तु जो अंतहीन है, जिसका अंत नहीं हो सकता, हर समय है। तो वेदों में भी कहा गया है कि क्यों ना ईश्वर को ही शाश्वत मान लिया जाए। तो इसका यह अर्थ हुआ कि ईश्वर को ही हम आकाश मान लें। तो बाबूजी बताते हैं कि आकाश परम है, एब्सोल्यूट है, मतलब अपने आप में वह पूर्ण है। और दूसरा है कि वह अक्रियाशील है, उसमें कोई भी मोशन नहीं है, एक्शन नहीं है, तो वह मोशनलेस है। तो आकाश परम है और मोशनलेस है। और उसके उपरांत बाबूजी ने लिखा है कि वह पूर्णतः शुद्ध और मिश्रित रहित है। मिश्रित रहित का मतलब हो गया जिसमें कोई भी मिश्रण नहीं है, जिसमें कोई भी कण नहीं है। तो आकाश अपने आप में पूर्ण है, शाश्वत है, अनंत है। तो बाबूजी ने आकाश को ही एक तरह से ईश्वर के रूप में संबोधित किया है। तो फिर प्रश्न उठता है कि आकाश अस्तित्व में क्यों है? क्योंकि ईश्वर की और ब्रह्मांड की आवश्यकता थी, तो उनके निर्माण के लिए हमें किसी अस्तित्व की आवश्यकता थी, तो वह था आकाश, और आकाश अपने आप में शाश्वत था। तो हम ये जान गए कि ईश्वर और ब्रह्मांड के रचना के लिए आकाश की आवश्यकता हमें पड़ी। तो हम क्या कह सकते हैं, जो आकाश है उसने ईश्वर के लिए मां का कार्य क्षेत्र पूरा किया, क्योंकि सृष्टि की रचना करनी थी, ईश्वर की आवश्यकता थी, तो आकाश ने मां का कार्य किया। अब काल क्या है? जो काल है वह ऋणात्मक अवस्था है ईश्वर की। आकाश के साथ काल भी विद्यमान है, और जब ईश्वर की रचना की गई तो उसने काल के आधार पर इस पूरे ब्रह्मांड का निर्माण किया। तो काल और ब्रह्मांड, ईश्वर ने काल के आधार पर ब्रह्मांड का निर्माण किया। तो ब्रह्मांड के लिए जो आधार की आवश्यकता थी वह काल ने किया। और काल क्या है? काल आकाश की स्थूल अवस्था है। तो काल ने जो कार्य किया वह ब्रह्मांड के क्षेत्र के रूप में किया, क्योंकि हर चीज के लिए एक आधार की आवश्यकता होती है। तो हुआ क्या, जो शक्ति केंद्र से बाहर आई थी, काल उसी शक्ति में विलीन हो गया और अंत में स्वयं ही शक्तिशाली हो गया। तो काल ही एक प्रकार की शक्ति है। ईश्वर ने ब्रह्मांड का निर्माण किया और वही शक्ति जो काल में परिवर्तित हो गई थी उसको सभी के अनुपात में उनके भीतर डाल दिया। इस प्रकार सभी जड़ चेतन क्रियाशील हो गए। तो इसको हम इस प्रकार से समझेंगे कि सर्वप्रथम केवल आकाश था और काल अपनी शक्ति के साथ विद्यमान था आकाश में। ईश्वर का निर्माण हुआ और ब्रह्मांड बनने की क्रिया आरंभ हुई। जो भी चीजें गतिहीन थी वह गतिशील हुई। तो काल के आधार पर पूरे ब्रह्मांड की रचना हुई। तो जो सबसे भीतरी भाग है वह आकाश है और जो बीच का ठहराव है, जब तक सभी जड़ चेतन ने अपना रूप प्राप्त नहीं कर लिया तो वह जो ठहराव है वह काल है। तो अगर हम बाहरी क्षेत्र और मध्यम क्षेत्र को निकाल दें तो केवल हमारे पास आकाश बसता है। तो बाबूजी ने बड़े ही सरल ढंग से हमें बताया है कि काल क्या है और आकाश क्या है। तो हम समझ सकते हैं कि कारण और कार्य के बीच में काल का कार्य था। कारण क्या था? सृष्टि का निर्माण करना था। और कार्य क्या था कि ब्रह्मांड पूरा बन जाए। तो इन दोनों के बीच में जो ठहराव था वह काम किया काल ने। तो क्या कहा है बाबूजी ने? कारण एवं कार्य के बीच का संक्षिप्त ठहराव पहले से ही विद्यमान था। तो इसका क्या अर्थ हुआ कि काल पहले से आकाश में मौजूद था। वह क्यों था? क्योंकि आकाश का स्थूल रूप काल है। तो बाबूजी हमें क्या बताना चाहते हैं इसके माध्यम से? इसके माध्यम से बाबूजी ये बताना चाहते हैं कि जब आकाशीय हालत हमारे अंदर पैदा हो जाती है तो हम निषेध की अंतिम दशा में पहुंच जाते हैं। तो निषेध की अंतिम दशा कौन सी है? केंद्र की दशा। तो अब इसको हम सारांश में समझते हैं कि ये सब क्या है।
हम सब जानते हैं कि आकाश, काल, ईश्वर और ब्रह्मांड, इनका आपस में समन्वय है। तो जब हमें ब्रह्मांड की आवश्यकता पड़ी और आकाश के मध्य में ये विचार पनपा कि हमें ब्रह्मांड का निर्माण करना है, तो आकाश ने अपनी शक्ति को काल के रूप में, स्थूल रूप में प्रकट कर दिया। साथ में ईश्वर की माँ का कार्य किया आकाश ने। तो एक तरह से आकाश और ईश्वर दोनों ही शाश्वत हैं और काल के अनुरूप उन्होंने ब्रह्मांड का निर्माण किया। ब्रह्मांड में सारे जड़ चेतन बनाए गए और उनके भीतर वह शक्ति जो काल के भीतर थी सभी के अनुपात में सबके भीतर डाल दी गई, जिसको जितनी जितनी आवश्यकता थी। आप सब जानते हैं इस सृष्टि में हर चीज नश्वर है, उसका काल निर्धारित है। जैसे कोई पक्षी है उसकी आयु दो साल है, कोई जानवर है उसकी दस साल है, मनुष्य जो है उसकी सत्तर साल है। तो यह जो काल है यह पूरा पहले से ही आकाश में निर्धारित था। ईश्वर ने ब्रह्मांड की रचना की और काल के आधार पर वह शक्ति सबके भीतर दे दी। तो इसको समझाने का अर्थ ये है कि अगर सहज मार्ग का अभ्यास करते हुए अगर हम अपने भीतर वही आकाशीय हालत पैदा कर लेते हैं तो हम निषेध की अवस्था में पहुंच जाते हैं। तो बाबूजी ने इसको तीन क्षेत्रों में बांटा हुआ है, हृदय क्षेत्र, फिर मनस क्षेत्र, फिर केंद्रीय क्षेत्र। जो केंद्रीय क्षेत्र है वह एक तरह की निषेध की ही अवस्था है। तो हम धीरे-धीरे उस अवस्था में आ जाते हैं जहां से इस पूरे ब्रह्मांड का निर्माण ईश्वर ने किया था। तो हम सबको सहज मार्ग का अभ्यास करके अपने आप को आकाशीय हालत में पैदा कर देना है। हमारा हृदय जो है वह आकाशीय हालत में आ जाए और हम उस उच्चतम अवस्था में पहुंच जाएं। आप सब जानते हैं आकाश गतिहीन है, उसमें कोई क्रिया नहीं है, लेकिन हमारा मन गतिशील है और क्रियाशील है। तो अगर हम आध्यात्मिकता में सहज मार्ग का अभ्यास करते हुए अपने अंदर वह आकाशीय हालत पैदा कर लें तो हम बड़ी ही सरलता से मोक्ष और मुक्ति को पार करके अपने अस्तित्व को मिटा के आकाश में अपने आप को लय कर देंगे। तो जब महाप्रलय होती है तो ये जो बाहर का क्षेत्र और ये जो मध्य भाग है ये सारा अपनी शक्ति के साथ आकाश में विलीन हो जाता है। और फिर जब दोबारा एक सृष्टि का निर्माण होना होता है तो आकाश अपने स्थूल रूप को काल के रूप में प्रकट करता है, ईश्वर को क्रिएट करता है और दोबारा से ब्रह्मांड का निर्माण हो जाता है। तो इस प्रकार से प्रलय और महाप्रलय इस आकाश में होती है। आकाश शाश्वत है और हम सबको आकाशीय हालत अपने भीतर पैदा करनी है।